सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के सामने जियारानी की कहानी लेकर सामने आया हूँ, जिसे कुमाऊं की लक्ष्मीबाई भी कहा जाता है। यह स्थान उत्तराखंड के nainital के haldwani में रानी बाग में स्थित है। तो देखते हैं इस कहानी को। जियारानी की वीर गाथा। जियारानी का बचपन का नाम मौला देवी था। जियारानी चौदहवीं शताब्दी के कत्यूरी शासक प्रीतमदेव की पत्नी थी, जो हरिद्वार के राजा अमरदेव पुंडीर की पुत्री थी। ग्यारह सौ बयानबे में जब हरिद्वार में तुर्कों का आक्रमण हुआ तो इस समय कत्यूरी राजा प्रीतम से अमरदेव पुंडीर ने सहायता मांगी और प्रीतम देव के द्वारा सहायता करने के कारण अमरदेव पुंडीर ने अपनी बेटी मौला का विवाह प्रीतम देव से कर दिया। मौला देवी को राजमाता का दर्जा दिया गया और राजमाता को जिया कहा जाता था, जिस कारण मौला देवी को जिया रानी कहा जाता है। कुछ समय बाद प्रीतम देव से अनबन होने के कारण मौला देवी ने राजकाज छोड़ दिया और गौला घाट में आकर रहने लगी और उन्होंने रानी बाग बनाया और बारह वर्ष तक रही थी। सन तेरह सौ अट्ठानबे में जब तैमूर की सेना कुमाऊं की ओर बढ़ी तो जिया रानी ने सेना तैयार कर रानीबाग के युद्ध में उन्हें पराजित कर दिया, परंतु बाद में अतिरिक्त सेना के आ जाने के कारण जिया रानी को हार का सामना करना पड़ा और वह गुफा में छुप गई। बाद में प्रीतम देव ने आकर तुर्कों को मार भगाया और जिया रानी को अपने साथ ले गए। कुछ समय बाद प्रीतम देव की मृत्यु हो गई और जिया रानी ने अपने पुत्र धामदेव को शासक बनाकर स्वयं संरक्षिका बनी। अन्य मान्यताओं के अनुसार जिया रानी शिव भक्त थी और चित्रेश्वर महादेव के दर्शन करने चित्रशिला आई थी। यहाँ स्नान करते समय तुर्क सेना ने आक्रमण कर दिया और मौला देवी ने इष्ट का स्मरण किया और गौला के पत्थरों में समा गई। कहा जाता है कि उन्होंने स्वयं को घाघरे में छुपा लिया लिया था और घाघरे की आकार की शिला बन गई, जिसे जिया रानी की शिला कहा जाता है। कत्यूरी वंश का अंतिम शासक परमदेव था, जो सन तेरह सौ अट्ठानबे में तैमूर से युद्ध करता हुआ मारा गया था। जिया रानी की गुफा आज भी वहाँ पर स्थित है। कहा जाता है कि उस समय यह इस गुफा में छुप गई थी।
कहा जाता है कि युद्ध के समय में वो पत्थरों में समा गई थी और वह स्थान आज भी ये घाघरे के समान ही दिखाई दे रहा देता है। ये एक घाघरे के समान ही इसका आकार दिखाई देता है। कत्यूरी वंशज जो होते हैं वो आज भी यहाँ पर चौदह जनवरी को यहाँ पर जागर का आयोजन करते हैं और दूर दूर से आते हैं और यहाँ पर जागर लगाई जाती है तथा दूसरे दिन यहाँ पर मेले का आयोजन भी होता है।